नमस्कार दोस्तों, मैं Adv Nitesh Singh आपके अपने youtube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारी इंडिया की गवर्नमेंट ने pubg के साथ 118 ऐप को BAN कर दिया है। तो अब ये 118 ऐप ना तो आपको एप्पल ऐप स्टोर पर देखने को मिलेगी और ना ही आपको एंड्रॉयड ऐप स्टोर पर देखने को मिलेगी। तो हम लोग आज इस वीडियो में ये बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करेंगे कि pubg के साथ कौन-कौन सी ऐप को BAN किया गया है या फिर BAN App की लिस्ट में कौन-कौन सी ऐप शामिल है, क्योंकि आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो इस टॉपिक पे आपको ऑलरेडी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ यही डिस्कस करने वाले हैं कि pubg के साथ जो 118 ऐप BAN की गई हैं उनको किस कानून के तहत BAN किया गया है, किस धारा के तहत BAN किया गया है, और अगर कोई व्यक्ति इन BAN App को किसी भी माध्यम से use करने की कोशिश करता है, मान लीजिए किसी के पास पहले से इंस्टॉल्ड है तो वो इंस्टॉल्ड ऐप को use कर रहा है, या फिर कोई व्यक्ति किसी वेबसाइट से एपीके फाइल डाउनलोड करके उसको एक्सेस कर रहा है, या कोई वीपीएन के थ्रू इसको इन ऐप को एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसे व्यक्तियों के खिलाफ क्या कानूनी कार्रवाई हो सकती है, आज की इस वीडियो में हम सिर्फ यही डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप भी इन्हीं सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो बने रहिए वीडियो में अंत तक, आपको आपके सारे सवालों के जवाब इसी वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही हमारे कानून और हमारे संविधान से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। तो without wasting time let start. तो आइए जान लेते हैं इन ऐप को किस धारा के तहत, किस कानून के तहत BAN किया गया है। तो pubg के साथ जो 118 ऐप हैं उनको सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000, इसको इंग्लिश में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 2000 और शॉर्ट में IT act 2000 के Section 69A के अंतर्गत BAN किया गया है। अब Section 69A क्या है, इसको आपको समझाने के लिए मैं हर बार की तरह पहले आपको बुक की लैंग्वेज दिखा दूंगा कि आखिर बुक क्या कहती है, फिर आपको उस बुक की लैंग्वेज को इजी वे में आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो एक बात और, यहाँ इस वीडियो में बुक की लैंग्वेज दिखाने का मेरा सिर्फ एक ही पर्पज़ है कि आप लोग हमसे जुड़े हैं, आपको मुझसे जो भी जानकारी मिले वो सही जानकारी मिले, सटीक जानकारी मिले। आप में से किसी को भी या किसी भी pubg लवर को ये ना लगे कि मैं आपको जो कुछ बता रहा हूँ अपने मन से ही बता रहा हूँ या आपको डरा रहा हूँ या फिर आपको बहका रहा हूँ। तो मैं आपको जो कुछ भी बताऊँगा वही बताऊँगा जो हमारे कानून में, हमारे संविधान में लिखा है वही बताऊँगा, अपने मन से कुछ भी नहीं बताऊँगा। तो चलिए पहले बुक की लैंग्वेज देख लेते हैं।
Section 69 का किसी कंप्यूटर संसाधन के माध्यम से किसी सूचना की सार्वजनिक पहुंच के अवरोध के लिए निर्देश जारी करने की शक्ति। नंबर एक, जहां केंद्रीय सरकार या इस निमित्त उसके द्वारा विशेष रूप से प्राधिकृत उसके किसी अधिकारी का यह समाधान हो जाता है कि भारत की प्रभुता और अखंडता, भारत की रक्षा, राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंधों या लोक व्यवस्था के हित में या उपरोक्त से संबंधित किसी संज्ञेय अपराध के किए जाने में उद्दीपन को रोकने के लिए ऐसा करना आवश्यक है और समीचीन है, वहाँ वह उपधारा दो के उपबंधों के अधीन रहते हुए उन कारणों से जो लेखबद्ध किए जाएंगे, आदेश द्वारा सरकार के किसी अभिकरण या मध्यवर्ती को किसी कंप्यूटर संसाधन में जनित, पारेषित, प्राप्त, भंडारित या परपोषित किसी सूचना को जनता की पहुंच के लिए अवरोध करने का निर्देश दे सकेगा या उसका अवरोध कराएगा। नंबर दो, वह प्रक्रिया और रक्षोपाय जिनके अधीन जनता की पहुंच के लिए ऐसा अवरोध किया जा सकेगा वे होंगे जो विहित किए जाएं। नंबर तीन, वह मध्यवर्ती जो उपधारा एक के अधीन जारी निर्देश का पालन करने में असफल रहता है, कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। आपने बुक की लैंग्वेज तो देख ली, अब आइए आपको इजी वे में समझाता हूँ कि आखिर Section 69 ए कहती क्या है। तो IT act, information technology act 2000 का जो Section 69 A है वो हमारी गवर्नमेंट को, हमारी केंद्र सरकार को ये पावर देती है, ये शक्ति देती है कि अगर उन्हें कोई ऑनलाइन कंटेंट या कोई वेबसाइट या कोई ऐप उनको सही नहीं लगता है या उनको लगता है कि ये ऐप, ये वेबसाइट, ये ऑनलाइन कंटेंट हमारे देश के लिए खतरा है, तो केंद्र सरकार उस ऑनलाइन कंटेंट को BAN कर सकती है और जो भी दोषी है उन्हें दंडित भी कर सकती है। तो Section 69 ने हमारे सरकार को कुछ पावर देती है जिन्हें तीन सबसेक्शन में, तीन उपबंधों में डिवाइड किया गया है। तो आइए तीनों सबसेक्शन को बारी-बारी से समझ लेते हैं। Section 61 का सबसेक्शन 1 कहता है कि केंद्र सरकार किसी भी आपत्तिजनक ऑनलाइन सामग्री को या ऑनलाइन कंटेंट को हटाने का दिशा निर्देश दे सकती है। अब ऑनलाइन कंटेंट में वेबसाइट्स भी आती हैं और ऐप्स भी आते हैं जो कि ऑनलाइन वर्क करते हैं। इनको हटाने का दिशा निर्देश केंद्र सरकार दे सकती है। कब दे सकती है? तब दे सकती है जब इन ऑनलाइन कंटेंट के माध्यम से भारत की अखंडता, भारत की संप्रभुता या राज्य की सुरक्षा, भारत की रक्षा या किसी विदेशी राज्यों से मैत्रीपूर्ण संबंधों में हानि पहुंचती है, नुकसान पहुंचता है, तब इन ऑनलाइन कंटेंट को हटाने का दिशा निर्देश दे सकती है। और जो भी व्यक्ति नुकसान पहुंचाता है, हानि पहुंचाता है, उसे गिरफ्तार भी कर सकती है। Section 69 का सबसेक्शन 2 कहता है कि जिन वेबसाइट्स को, जिन ऐप्स को जनता के लिए ब्लॉक किया जाएगा, बैन किया जाएगा, उन्हें पूरी प्रक्रिया के साथ ही बैन किया जाएगा और इसके साथ ही सुरक्षा के अन्य उपायों पर भी ध्यान दिया जाएगा। Section 69 का सबसेक्शन 3 कहता है कि वे व्यक्ति जो कि सबसेक्शन 1 के तहत जारी किए गए दिशा निर्देशों का पालन नहीं करते पाए जाएंगे, उन्हें 7 वर्ष की जेल और जुर्माना दोनों से दंडित किया जाएगा। आप लोग Section 69 को तो अच्छे से समझ गए होंगे। आइए अब ये जान लेते हैं कि अगर कोई व्यक्ति pubg को या किसी और BAN App को किसी भी माध्यम से use करने की कोशिश करता है तो उसके साथ क्या हो सकता है। तो अगर कोई व्यक्ति है वो किसी माध्यम से इन BAN App को use करने की, एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है, तो वो एक तरह से इलीगल काम कर रहा है, गैर कानूनी काम कर रहा है, जिसके लिए उसे 7 साल की जेल और जुर्माना दोनों से दंडित किया जा सकता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भारत और चीन के बीच में इस समय युद्ध की सिचुएशन है, हमने हमारे 20 जवान भी खोए हैं। तो सरकार हमसे युद्ध लड़ने के लिए नहीं कह रही है, युद्ध लड़ने के लिए सरकार के पास जवान हैं जो कि पर्याप्त हैं। हमें हमारे घर से ही युद्ध लड़ना है, हमें सरकार का सहयोग करना है, सिर्फ इन चीनी ऐप्स को अनइंस्टॉल करना है बस। एक तरफ तो हमारी सरकार युद्ध के लिए तीनों सेनाओं से तैयार है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सभी से पूरी तरह से तैयार है। दूसरी तरफ हम लोग इन चीनी ऐप को use करके विभीषण का काम कर रहे हैं। विभीषण का काम का मतलब समझ रहे हैं, घर का बेदी लंका ढाए। हम लोग इन ऐप का use करके यहाँ की जानकारी चीन तक पहुँचा रहे हैं, विभीषण का काम कर रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, जब तक सरकार खुद परमिशन ना दे तब तक आप लोग इन ऐप को use ना करें। इन ऐप के अलावा भी आपके पास बहुत सारे अल्टरनेट हैं, बहुत सारे विकल्प हैं जिनका इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं।
आज का विषय बस यहीं समाप्त होता है। तो उम्मीद करता हूँ आज का विषय आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके दिमाग में आज के विषय को लेकर कोई डाउट है या कोई संदेह है या आप कानून से रिलेटेड किसी और विषय पर हमसे जानकारी चाहते हैं तो आप सीधे कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी बात रख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मैं Adv Nitesh Singh मिलता हूं अपने किसी और नॉलेज वीडियो में। तब तक आप लोग घर पे रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद।